स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे न्यूरोमस्कुलर सिस्टम के बारे में। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं क्या है न्यूरो प्लस मस्कुलर, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है। न्यूरो होता है जो हमारा नर्व सिस्टम होता है, ठीक है, nerve system plus muscular means जो मसल सिस्टम है। अब नर्व एंड मसल सिस्टम एक साथ में कैसे काम करते हैं इसके बारे में देखेंगे हम। एंड इसमें क्या क्या पढ़ेंगे इस लेक्चर में हम, structure of skeletal muscle. Skeletal muscle, skeletal के बारे में आप लोगों ने पढ़ा था, जो मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था। स्केलेटल होता है कंकाल, ठीक है, तो उसके ऊपर Muscles कैसे जुड़ी हुई हैं, स्केलेटल Muscles, ठीक है। Motor unit, motor units means जो स्टिमुली होता है ना, लाइक नर्व सिस्टम से ही जुड़ी हुई है, ये आगे डिटेल में बता देंगे, ठीक है। And mechanism of muscular contraction, ये सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट रहेगा कि हमारा जो लाइक एक्टिविटी करते हैं या Muscles को एक्टिविटी कैसे मिलती है, ठीक है। इस कॉन्ट्रैक्शन से घबराना नहीं है कि क्या है ये, तो Muscles की एक्टिविटी कैसे होती है। लाइक अगर आप अपना हाथ उठाना चाहते हो या कोई भी बॉल फेंकना चाहते हो तो ये कैसे हुआ ये मूवमेंट पॉसिबल, तो इसके बारे में ही हम जानेंगे। Types of muscles के बारे में जान लेते हैं क्या होते हैं। तो बेसिकली Muscles ना तीन टाइप के होते हैं। तीन टाइप के मतलब अगर आप इमेजिन भी करोगे ना, ये लाइक जैसे ये कंकाल टाइप का बना देता हूँ मैं, तो इसके ऊपर मसल जुड़ा रहेगा तो इसको हम बोलेंगे स्केलेटल मसल, ये वाली, ठीक है। एंड then cardiac, cardiac का मैंने अपने लेक्चर सीरीज में बता रखा है कि जहाँ भी कार्डियक वर्ड आता है तो कार्डियक का मतलब रहेगा वहाँ पे हार्ट से, ठीक है। And smooth muscles, smooth muscles कहाँ पे रहती हैं ये मैं बता देता हूँ। एंड स्मूथ Muscles का काम क्या है ये तो आगे डिटेल में हम जानेंगे ही। स्मूथ मसल जैसे आइज में रहती है, इंटेस्टाइन में। अब इंटेस्टाइन क्या होता है, इंटेस्टाइन होता है हमारे आंतड़ी, जो पाचन क्रिया में हेल्प करते हैं ना, जो आगे डाइजेस्टिव सिस्टम में या पाचन सिस्टम में हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो अभी इतना जान लीजिए कि तीन टाइप की Muscles होती हैं। स्केलेटल Muscles मतलब देखो इमेजिन करना साथ साथ में, स्केलेटल मतलब जो हड्डियों से जुड़ी हैं, ठीक है। उसके बाद मतलब ये हो गया एक स्ट्रक्चर सा फॉर्म हो गया, उसके बाद हड्डियों से जुड़ गए तो जो काम करने के लिए क्या चाहिए, हार्ट चाहिए, ब्लड चाहिए, ठीक है। तो एक कार्डियक हो गया। एंड स्मूथ मसल मतलब देखने के लिए भी चाहिए, है ना, एनर्जी के लिए, पचाने के लिए चाहिए। एंड रिप्रोडक्टिव सिस्टम में भी हमारी स्मूथ Muscles रहती हैं, आगे डिटेल में पढ़ेंगे। तो बेसिक तीन Muscles है, याद रखने वाली यही है। अब इनके फंक्शंस आ जाएंगे। फंक्शन कैसे आएंगे कि ये क्या फंक्शन करती हैं, ठीक है।
अब ये इस स्लाइड में जो यहाँ पे दिया हुआ है muscular system produce action as coordinated team, मतलब इसमें यही बताया हुआ है कि कोई भी मसल अकेले काम नहीं करती है, वो एक ग्रुप में काम करती है। ग्रुप में मतलब आप अगर बाइसेप्स की एक्सरसाइज करोगे तो इसमें कुछ पोर्शन बाइसेप्स ब्रैकी का रहेगा एंड कुछ ट्राइसेप्स का रहेगा, मतलब एक बाइसेप्स का ही काम नहीं हुआ है इसमें। तो इसका मतलब यही है। तो सबसे पहले हमें क्या है जानना है कि कोई भी अकेली मसल एक टाइम पे काम नहीं करेगी, वो एक कोऑर्डिनेटेड टीम की तरह काम करेंगे। जैसे हम टीम गेम में काम करते हैं ना, लाइक फुटबॉल का एग्जांपल लेते हैं तो कोई पास करता है, कोई ड्रिबलिंग करके उसको लाइक गोल करता है, तो अकेला एक बंदा तो लेके नहीं जाता ना। तो ऐसे Muscles भी एक टीम वर्क ही करती हैं, ठीक है। अच्छा, तो Function of muscles, अब Function of muscles को समझने का आसान तरीका मैं सबसे पहले बताता हूँ। तो ये है आ, हमारी कितने टाइप की Muscles थी, तीन टाइप की। उसमें सबसे पहले थी स्केलेटल मसल, ठीक है। अब स्केलेटल Muscles के क्या फंक्शन रहेंगे, आप लोगों को पता है कि ये हड्डी के ऊपर है। अब ये क्या करेगी, एक पोस्चर दे देगी हमें। अब कंकाल तो कंकाल ही दिखेगा ना, अब हड्डी के ऊपर लगा दी तो एक पोस्चर बन गया ना, जैसे ये आप फिगर में देख रहे हो, है ना, ये पोस्चर बन गया, ठीक है। एंड then ये पोस्चर बन गया तो अब हड्डी अपने आप तो मूव नहीं करेगी, लाइक ये वाला ज्वाइंट एंड ये वाला ज्वाइंट अपने आप मूव थोड़ा ना करेगा, ठीक है, ये वाला एंड ये वाला, तो Muscles की हेल्प से मूवमेंट मिलेगा, ठीक है। और कैसे मिलेगा कि Muscles में कॉन्ट्रैक्शन होगा, ठीक है, एनर्जी, ये आगे पढ़ेंगे मसल स्ट्रक्चर में। तो ये समझाने के लिए बोल रहा हूँ कि इसके फंक्शंस क्या होते हैं। फंक्शंस मीन सबसे पहले तो एक पोस्चर दे दिया, कंकाल के ऊपर Muscles लगा दिए, एक पोस्चर आ गया, बढ़िया सा लुक आ गया ना, गुड। देन उसके बाद हमें मूवमेंट मिलता है। मूवमेंट मतलब ये हिप वाला एंड ये नी वाला जॉइंट अपने आप तो आगे पीछे नहीं जाएगा ना, जब Muscles में एनर्जी रहेगी तो ऐसे ही एनर्जी मिल जाएगी, ठीक है। फंक्शन तो बहुत सारे होते हैं, आगे भी बताएंगे, बट स्केलेटल सिस्टम मतलब याद करने का तरीका बता रहा हूँ मैं कि स्केलेटल सिस्टम के पहले हमें याद कर ली कि ये दो फंक्शन है, गुड, तीन है ना, तो दो दो लिख देंगे, छः पॉइंट हो जाएंगे। अब आ जाएगा कार्डियक का, ठीक है। तो Muscles ऑफ फंक्शन, ये देखो कार्डियक का, कार्डियक मीन्स जो मैंने बताया था कि कार्डियक वर्ड आता है तो यहाँ हार्ट से है, तो कार्डियक में ब्रीदिंग भी काम करता है एंड ब्लड फ्लो का भी काम करता है। तो एक तो ब्रीदिंग लिख देंगे एंड ये देखो ब्लड फ्लो का भी आ गया यहाँ पे। अब ब्लड फ्लो में हम डायरेक्टली कैसे लिखेंगे कि जितने भी Muscles ड्यूरिंग एक्सरसाइज, यहाँ पे देखो ये वेन है, है ना, वेन एंड आर्टरीज है यहाँ पे। तो अब जब हम एक्सरसाइज करेंगे तो इसमें आ, हमारी Muscles फूल जाती है ना, तो उसको ये अकोमोडेट करवाएंगे, ठीक है। तो उसको क्या बोलेंगे, हार्ट बीट। एक फंक्शन ये भी लिख देता है कि हार्ट बीट करते हैं, ठीक है, एंड कार्डियक का, ठीक है। एंड दूसरा होगा एडजस्टमेंट ऑफ आर्टरी डायमीटर। अब ये एडजस्टमेंट ऑफ आर्टरी डायमीटर कैसे होता है, जैसे मैंने बताया कि जब हम एक्सरसाइज करेंगे तो हमारी Muscles का साइज बढ़ जाएगा तो उसके हिसाब से ये कॉन्ट्रैक्ट हो जाएंगी एंड उसको स्पेस दे देंगी, ठीक है। तो एडजस्टमेंट ऑफ आर्टरी डायमीटर, ठीक है। एंड इसी को आगे बढ़ाते हुए अब स्मूथ Muscles के बारे में इसने बताया है, हालांकि इसने कंटिन्यूएशन में दिया है। तो स्मूथ मसल जैसे मैंने बताया था कि movement of food through intestine, intestine क्या होती है, ये आंत होती है अपनी। Let me change my pointer colour, I think it's not getting well now ना, ओके। तो ये वाली आंत रहती है, ठीक है, ये वाली आंत है ना, इसमें से फूड हमारा जाता है ना, यहाँ से आके इस आंत में जाके छोटी सी बड़ी आंत में एंड then बाहर आ जाता है। तो मूवमेंट में भी इसमें स्मूथ Muscles हेल्प करती हैं, ठीक है। एंड आइज में भी बताया था मैंने स्मूथ मसल, तो फोकसिंग ऑफ आइज, ठीक है। एंड बॉडी टेम्परेचर रेगुलेशंस के लिए स्किन पे रहती है ना जो, तो याद रखने का क्या तरीका है इसमें, सबसे पहले तीन मसल बनाई बताई थी, उनके दो दो याद कर लो यार। स्केलेटल के क्या है कि हमें एक तो ढांचा, ढांचा था ना एक, उसमें एक शेप दे दी एंड मूवमेंट दे दिया, ठीक है। एंड इसके बाद में कार्डियक के बारे में क्या है, ब्रीदिंग का हो जाएगा एंड इसके बाद में आर्टरीज का एडजस्टमेंट का हो जाएगा, ठीक है। एंड then उसके बाद स्मूथ में आ जाते हैं, स्मूथ का क्या काम हो जाएगा, स्मूथ में focusing of eye and food digestion में help and body temperature regulation, बस यही रखना है। अब कुछ जनरल से पॉइंट है, जैसे मसल के बारे में याद रखने वाली बात है, एज ए कोच आप लोगों को पता होना चाहिए या फिजियोलॉजिस्ट आप लोगों को पता होना चाहिए। कोई आपसे पूछे तो आपको बताना चाहिए कि हमारी बॉडी में 640 ऐसे प्रेडिक्ट किया गया है, बट हम यही लिख देंगे ना 600 प्लस, ठीक है, 600 प्लस मसल होती हैं। अब फेशियल Muscles मतलब जो हमारा चेहरा है ना, उसमें 60 Muscles होते हैं, 60, जिसमें स्माइलिंग बोल देना, कभी कभी हंस भी लिया करो, मतलब Muscles की एक्सरसाइज भी करवा लिया करो। तो स्माइलिंग में 17 मसल एंड फ्रोनिंग, फ्रोनिंग क्या होता है इसमें डरने की ज़रूरत नहीं है। तो फ्रोनिंग ये है कि आप जैसे अपने आईब्रो, आईब्रो तो सबको ही I think समझ में आता होगा, तो आईब्रो को रेज करते हो ना साथ में, एंड जो अपने माथे पे जो तीन या दो जिसको लाइन सी आती है, किसी को भी नहीं आती है, बट उसी को ही बोलते हैं फ्रोनिंग। उसमें 43 Muscles काम करती है। एंड स्माइलिंग, तो आप स्माइल करते हो ना किसी को देख के, यस, तो उसी में 17 Muscles यूज होती हैं, ठीक है। And as a coach for जन फॉर your general knowledge ये होना चाहिए आप लोगों को पता कि सबसे छोटी Muscles कौन सी है। अगर स्टेपिडियस है, ठीक है, स्टेपिडियस आपको याद नहीं रहे नाम, तो आप लोग ये भी बता सकते हैं कि कान में सबसे छोटी Muscles होती है, ठीक है। तो नाम तो याद रखोगे तो बढ़िया ही है, स्टेपीडियस, ठीक है, नाम है, जो एक एम एम से भी कम होती है, ठीक है। और लार्जेस्ट Muscles कौन सी होती है? ग्लूटस मैक्सिमस। ग्लूटस मैक्सिमस कौन सी होती है? जो हमारे बटक्स में होती है, ठीक है। एंड लॉन्गेस्ट कौन सी है? लॉन्गेस्ट है सार्टोरियस। अब ये सार्टोरियस कौन सी है? ये हमारे थाइज में रहती है, तो ठीक है। तो ये तीन Muscles हैं, सबसे छोटी, सबसे लंबी एंड सबसे बड़ी, ठीक है। तो ये तीन Muscles हैं जो याद रखने वाली हैं। तो अब स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ लेते हैं, ये थोड़ा मेन रहेगा एंड थोड़ा ध्यान से भी आप लोगों को इमेजिन भी करना है जो मैं बोलूँगा, एंड साथ साथ में सीखते भी रहना है, ठीक है। ओके, तो इसमें <clears throat> गुड, तो इसमें स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर वही होता है ना, ढांचा, मतलब Muscles कैसे बनी है। आप जो डोले शोले दिखाते हो ना, इसके अंदर का आप जानेंगे अभी हम, ये बना कैसे है डोला आपका ना, या फिर आपका थाइज या काफ, ये कोई भी मसल ले लो, ये बना कैसे है, ठीक है। तो सबसे पहले इसके कंपोजिशन, मतलब क्या क्या चीज़ें लगी है। एक बिल्डिंग बनाते हैं ना, उसमें क्या है, ईंट पत्थर रेत सरिया ये सब कुछ लगता है ना, ऐसे ही Muscles को बनाने में क्या क्या चीज़ें यूज हुई है, तो उसको कंपोजिशन बोलते हैं, ठीक है। या मेड अप ऑफ, या, अ, मतलब किस चीज़ से बनी है, इसको बोलते हैं, ठीक है। तो ये सबसे पहले बनते हैं टिश्यू से। कौन से टिश्यू? स्केलेटल Muscles टिश्यू रहेंगे, ठीक है। ये चार चीज़ें हैं जो आप लोगों को याद रखनी है। सबसे पहली स्केलेटल Muscles टिश्यू, दूसरी कनेक्टिंग टिश्यू, तीसरा नर्व टिश्यू एंड चौथा होगा ब्लड वेसल्स, ठीक है। अ, अभी घबराने वाली बात नहीं है, अगर नहीं भी आया है तो आगे डिटेल में मैं बताऊंगा इसको। एंड then ये फेसिया क्या है, ठीक है, ये फेसिया मतलब स्पेलिंग याद रखना, उसमें भावनाओं को समझो, ठीक है। फेसिया क्या होता है? फेसिया, अब सीधे सीधे ये जो टेप लाइक है ना, ये वाइट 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 वाला, ठीक है, इसको ही फेसिया बोलते हैं। A thin casting of connecting tissue that surround. अब मैं बता देता हूँ, ये इंग्लिश में तो लिखा ही है, इंग्लिश वाले तो समझ ही जाएंगे, बट हिंदी वालों के लिए, हिंदी वालों के लिए ये है कि जो एक थिन कास्टिंग कनेक्टिव टिश्यू है, जो मतलब जो ये जो चार है ना, इनको आपस में बांध के रखता है। चार कौन से कौन से थे?
Blood vessels, nerve fibre, muscle place, ये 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 आप लिख दोगे ना, ये चारों tissue, connecting tissue, nerve tissue, blood vessels, जो इनको बांध के रखेगा ना उसी को ही फेशिया बोलेंगे, ठीक है। अब स्ट्रक्चर, ये है थोड़ा ध्यान से देखने वाली बात, स्ट्रक्चर्स क्या होता है। तो स्ट्रक्चर्स में हम सबसे पहले इसकी लेयर्स के बारे में बात करेंगे। लेयर्स, ये आपको यहाँ पे दिख रहा है मेरा मार्कर, इसको मैं यहाँ से रिलेट करूँगा एक बार, ठीक है। तो इसको जो ये मैंने बताया ना कि मैं इसको रिलेट करूँगा यहाँ से, तो इसमें ये वाली को यहाँ से रिलेट कैसे करूँगा कि ये आप लोगों को दिख रहा होगा, ये जो लेयर है ना बाहर वाली, इसको ये देखो यहाँ पे छील दिया, थोड़ा सा छील दिया ना, तो सबसे बाहर वाली लेयर क्या हो जाएगी, एपीमाइशियम, ठीक है, एपीमाइशियम। इसमें टी ट्यूबली भी रहेगी, टी ट्यूबली आगे आएंगी ये टर्म में, थोड़ा अभी टी से याद रखना, बस टी ट्यूबली से याद रखना। तो सबसे बाहर वाली लेयर क्या हुई हमारी, एपीमाइशियम, ठीक है। अब इसको यहाँ भी समझ सकते हैं हम, ठीक है, एंड यहाँ भी। अब आप लोग थोड़ा सा पोज कर करके देख लेना बीच में, ठीक है। तो एपीमाइशियम तो मतलब सबसे बाहर वाली, ठीक है, आउटर, ठीक है, आउटर लेयर होगी एपीमाइशियम। तो इसकी पेरीमाइशियम, पेरीमाइशियम, पेरीमाइशियम क्या होती है, जो ये Muscles फाइबर्स का बंडल रहता है ना, मसल फाइबर, ये वाला है मसल फाइबर, और ये मसल फाइबर ये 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 वाले मिलके ना एक बंडल बना लेंगे, ठीक है। उस बंडल को जब जोड़े रखेगी, ठीक है, उसको पेरीमाइशियम बोलेंगे। आगे डेफिनेशन भी है, उसमें भी समझा दूंगा मैं, बट यहाँ एक बार स्ट्रक्चर वाइज समझ में आ गया ना तो एक बार कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा आप लोगों का। एपी मीन बाहर का, ये याद रखना, एपी मीन बाहर का, एपीमाइशियम मीन बाहर का, ये वाली लेयर, ठीक है। पेरीमाइशियम मीन जो मसल फाइबर ये वाला है, इसके बाहर की जो ये बंडल रहेगा ये वाला पेरीमाइशियम रहेगा। ये देखो ये बंडल थे, इन बंडल को, ठीक है। एंड मसल फाइबर को जो बांध के रखेगा, ठीक है, मसल फाइबर को ही जो बांध के रखेगा उसको एंडोमाइसिन बोलेंगे। यहाँ पे, यहाँ पे देखो जो Muscles को बांध के रखेगा उसको एंडोमाइसिन बोलेंगे। I think समझ में आया होगा, आ, नहीं आया तो एक बार और बता देता हूँ। एपी मीन्स बाहर का, यहाँ पे देखो ये बाहर वाली लेयर, ये वाली, ठीक है, बाहर वाली, ठीक है। एंड उसके बाद में आती है पेरीमाइशियम। पेरीमाइशियम मीन्स जो Muscles फाइबर का बंडल रहेगा ना, जिसको बांध के रखेगा, उसको पेरीमाइशियम बोल देंगे, ये वाली, ठीक है। एंड जब मसल फाइबर को ही जो बांध के रखेगा उसको बोल देंगे हम एंडोमाइशियम, ठीक है। एंडोमाइशियम, एंडोमाइशियम मतलब एंड, एंड ही हो गया, अंदर वाली बिल्कुल, ठीक है।
आया समझ में? नहीं आया तो वीडियो पॉज कर करके दोबारा देख लेना। फिर यहाँ पे आएगा सार्कोलीमा, सार्कोप्लाज्म, मायो, मायोफाइब्रिल्स, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस, ठीक है, इसमें माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, एटीपी, ये सारे आ जाएंगे। ये एनर्जी हाउस Muscles में ही होती है ना। एंड मायोफाइब्रिल्स, मायोफाइब्रिल्स आगे फर्दर आ जाएगा एक्टिन, मायोसिन्स जो स्लाइडिंग करते हैं, एक्टिन थिन होता है एंड मायोसिन थिक फाइबर होता है। बस इतना सा समझने की ज़रूरत है अभी, ठीक है। ओके, नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं अभी। आ, ये जो मैं बात कर रहा था ना यहाँ पे, ये वही है Structure of skeletal muscle. तो स्ट्रक्चर में क्या बताया था यहाँ पे, ये कि एपीमाइशियम क्या है, जो Muscles बल्क है ना जिससे कवर्ड हुआ है, ये वाले Muscles के बल्क हैं बहुत सारे, ठीक है। ये किससे, इससे कवर कर दिए, इसको एपीमाइशियम बोल दिया, ठीक है। ये डेफिनेशन भी आएगी, याद रखना इसको। एंड then पेरीमाइशियम, पेरीमाइशियम क्या बोला था, जो मसल फाइबर को बा-, मसल्स फाइबर हैं बहुत सारे जो जिनको बांध के रखेगा, ठीक है। बंडल ऑफ फैसिसिली, ये मसल फाइबर बोल सकते हैं, ठीक है। तो उसको बोलेंगे पेरीमाइशियम, ठीक है। And then muscle fibre, muscle fibre को जो बांध के रखेगा उसको बोलेंगे एंडोमाइशियम, ठीक है। कैसे माइकर है ये वाला ना मसल फाइबर, ये मसल फाइबर है, आ, एक मिनट, ये वाला मसल फाइबर है, इसके बाहर का ये वाला मसल फाइबर है, इसके बाहर का जो है ये पेरी, और इसके अंदर का, ठीक है, इसके अंदर का रहेगा एंडोमाइशियम, ठीक है। ये देख लेना, ये बिल्कुल इम्पोर्टेंट है एंड ये डेफिनेशन भी इम्पोर्टेंट है, समझ में आया होगा, ठीक है। मायोफाइब्रिल, मायोफाइब्रिल्स क्या होता है, मायोफाइब्रिल्स मतलब फाइबर के अंदर भी एक मायोफाइब्रिल्स रहता है, ठीक है। तो बंडल ऑफ मायोफिलामेंट्स ये लिखेंगे, ठीक है। एंड इसके अंदर भी क्या है, सार्कोमियर है, सार्कोलीमा है, ठीक है, रेक्टिकुलम्स आएंगे, सार्कोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम, ट्रायड, ये सब आएंगे। तो I think यहाँ तक का आप लोगों को समझ में आया होगा। और ये फर्स्ट डे का लेक्चर था न्यूरोमस्कुलर सिस्टम का, फोर्थ वीक का, ठीक है। तो नेक्स्ट मैं अगली वीडियो में बताऊंगा आप लोगों को कि आगे क्या था। Thank you and have a nice day.